Hello everyone, welcome to my channel Excellent Coaching. आज हम एक और टेक्सोनॉमी के बारे में पढ़ने वाले हैं जिसको दिया था जेन सिम्पसन ने। और ये जो टेक्सोनॉमी है ये भी साइकोमोटर डोमेन के अंडर ही आती है। जैसे मैंने आपको बताया था कि ब्लूम की टेक्सोनॉमी बेसिकली कॉग्निटिव और अफेक्टिव डोमेन तक ही पढ़ी जाती है। उसके आगे जो साइकोमोटर की बात होती है उसमें तीन चार अलग-अलग लोगों ने टेक्सोनॉमी दी हुई है। जैसे पहले हमने पढ़ी हमारे इंडियन आर एच दवे की टेक्सोनॉमी जो साइकोमोटर डोमेन की, जो सबसे ज़्यादा हम इंडियन एजुकेशन सिस्टम में यूज़ करते हैं और जनरली उसको ब्लूम्स टेक्सोनॉमी के अंडर ही बोल के पढ़ा दिया जाता है, आ, लेकिन वो बनाई गई थी आर एच दवे के द्वारा। ऐसे ही एक और साइकोमोटर टेक्सोनॉमी है जो एलिजाबेथ जेन सिम्पसन ने बनाई थी और ये कभी-कभी आपको कहीं-कहीं पे मिल जाएगी यूज़ होते हुए, इतनी ज़्यादा पॉपुलर नहीं है हमारे इंडियन सिस्टम में, तो डवे की ही ज़्यादा पढ़ाई जाती है। स्टिल आपको पता होना चाहिए कि इस तरह की भी एक साइकोमोटर डोमेन की टेक्सोनॉमी दी गई है। और जो एलिजाबेथ जेन सिम्पसन थी ये थी एजुकेशनल साइकोलॉजिस्ट जिन्होंने ये कंट्रीब्यूशन दिया था एजुकेशन सिस्टम में एक साइकोमोटर डोमेन का। और जैसे हमने देखा है कि सारी टेक्सोनॉमीज़ में एक पिरामिड शेप होती है और स्टेप्स फॉलो किए जाते हैं उस पिरामिड के टॉप तक पहुंचने के लिए, बेस से शुरू होता है टॉप तक जाता है। इसमें भी इन्होंने कुछ स्टेप्स बताए हैं जो बेस से शुरू होता है जहाँ पे परसेप्शन लिखा हुआ है, फिर आता है सेट, फिर आता है गाइडेड रिस्पॉन्स, फिर मैकेनिज्म, फिर कॉम्प्लेक्स ओवर्ट रिस्पॉन्स, फिर अडेप्टेशन और लास्ट में ओरिजिनेशन। तो ये जो आपको, अ, ये लोअर टू हायर ऑर्डर तक ले जाने की जो, अ, प्रोसेस है ये वैसे ही है जैसे बाकी टेक्सोनॉमीज में हमने देखा कि पहले लोअर ऑर्डर से शुरू होता है, धीरे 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 वो हायर ऑर्डर तक जाता है। लेकिन ये आपके मस्कुलर और साइकोलॉजिकल डोमेन से कनेक्टेड है, इसलिए इसको साइकोमोटर डोमेन के सा-, के अंडर डाला हुआ है। ठीक है, तो साइकोमोटर डोमेन की बात जब आती है तो इसका मतलब हम प्रैक्टिकल की बात कर रहे हैं, hands on learning, practical learning, कि हमारी जो लर्निंग हो रही है जो कि एक कॉग्निटिव फंक्शन है वो थ्रू प्रैक्टिस हो रही है, थ्रू, अ, प्रैक्टिकल लर्निंग हो रही है, जहाँ पे हमारे सेंसेस इन्वॉल्व हैं, हमारे मसल्स इन्वॉल्व हैं, that is why psychomotor learning. Okay, तो जो इनका पहला स्टेप था परसेप्शन, उसका क्या मतलब होता है? Awareness, ability to observe and detect environmental cues and stimuli. तो पहली चीज़ होनी चाहिए अवेयरनेस, अपने आसपास के एनवायरनमेंट के में जो भी स्टिमुलाई हैं, जो भी चीज़ें हैं जो जिसको देख के हम स्टिमुलेट होते हैं। क्यूज़ हैं, क्यूज़ का मतलब होता है जो चीज़ें हमें हिंट देती हैं किसी चीज़ का, लर्निंग में हेल्प करती हैं। एनवायरनमेंट में जो क्यूज़ हैं, जो स्टिमुलाई हैं, उनको ऑब्जर्व करना, उनको डिटेक्ट करना। दूसरा सेंसरी क्यूज़ होता है जहाँ पे सेंसेस का यूज़ होता है, जैसे साइट, साउंड, टच, स्मेल। तो सेंसेस का यूज़ करके अपने आसपास के जो एनवायरनमेंट के अंदर जो स्टिमुलाइज हैं या क्यूज़ हैं जो आपको लर्निंग में हेल्प करते हैं, उसके लिए आपकी परसेप्शन होना या अवेयरनेस होना।
तीसरा प्रिपेयर्डनेस है, जहाँ पे ये बात करें मेंटली और फिजिकली रेडी होने की, to respond to a perceived stimulus. मतलब जो भी चीज़ आपके एनवायरनमेंट में जो स्टिमुलाई है या स्टिमुलस है जो, उसके लिए रिस्पॉन्ड करने के लिए आपको रेडी होना चाहिए। You should be prepared to respond. तो ये सारी चीज़ें परसेप्शन में आती है, because perception means you are perceiving something. आप किसी चीज़ को, अ, देख रहे हो, परसीव कर रहे हो, समझ पा रहे हो और जिसके लिए आप रिस्पॉन्ड करने के लिए तैयार हो, आप अवेयर हो, सेंस कर पा रहे हो और प्रिपेयर्ड हो। सेकंड आता है सेट। सेट में आ जाता है मेंटल रेडीनेस, यानी कि हमारा माइंडसेट क्या है, हमारा एटीट्यूड क्या है to perform a physical task successfully, कि हम किसी टास्क को कितना सक्सेसफुली कर पाएंगे, उसके लिए हमारा माइंडसेट कितना रेडी है, किस, किस तरह का एटीट्यूड है, किस तरह का माइंडसेट है। और बेसिकली यहाँ पे किसी टास्क को परफॉर्म करने की बात इसलिए हो रही है क्योंकि ये साइकोमोटर डोमेन की बात कर रहा है। तो साइकोमोटर में हम परफॉर्मेंस की बात ज़्यादा करते हैं, not only learning but also performing. तो उसके लिए हमारी मेंटल रेडीनेस कितनी है। दूसरी आती है फिजिकल रेडीनेस, यानी कि फिजिकल स्टेट। फिजिकल स्टेट कैसी है, पॉस्चर टू एंगेज ना फिजिकल एक्टिविटी, हम कितना रेडी हैं किसी चीज़ को करने के लिए, फिजिकल पॉस्चर हमारा कितना रेडी है, या फिजिकली हम कितने, अ, रेडी दिख रहे हैं किसी एक्टिविटी को जस्ट स्टार्ट करने के लिए। जैसे आपने देखा है कि रेस शुरू करने से पहले जब गेट सेट गो बोला जाता है तो जो रेसर्स होते हैं वो कैसे रेडी हो जाते हैं, ठीक है। तो हमारा मेंटल रेडीनेस है कि नहीं, फिजिकल रेडीनेस है कि नहीं, और इमोशनल रेडीनेस यानी कि emotional state that enables focus and confidence to complete a task. तो हमारा फोकस और हमारा कॉन्फिडेंस ये होना चाहिए किसी भी टास्क को कंप्लीट करने के लिए। तो पहली चीज़ तो परसेप्शन, कि आपको परसीव होना चाहिए, आपको अवेयर होना चाहिए अपने आसपास के स्टिमुलाई के लिए, आपको अलर्ट होना चाहिए एक तरीके से लोग आप रेडी हो। दूसरा, आप सेट हो रहे हो, फिजिकली सेट हो आप उस चीज़ को परफॉर्म करने के लिए, स्टार्ट करने के लिए। नेक्स्ट इसके बाद आता है गाइडेड रिस्पॉन्स। गाइडेड रिस्पॉन्स में टीचर क्या करता है, imitation, observing and copying the actions of an experienced model. तो बोला जाता है स्टूडेंट्स को कि अब आप कॉपी करो। जब आप पहली बार कोई चीज़ सीखते हैं या बच्चे पहली बार कोई चीज़ लर्न कर रहे हैं तो उनको बोला जाता है कि एक मॉडल को देख के आप कॉपी करो। मॉडल मीन्स एक पर्सन हो सकता है, एक टीचर हो सकता है, कोई इंस्ट्रक्टर हो सकता है, जिसको देख के वो पहली बार कॉपी करता है, ठीक है। तो when the child is ready, जब वो रेडी है, he can perceive, he and she can perceive के सामने से कोई स्टिमुलाई है जिसको मुझे रिस्पॉन्ड करना है, वो रेडी है उस चीज़ के लिए। और फिर उसके बाद उसको बोला जाता है स्टार्ट इमिटेशन, आप उसको देख के कॉपी करो, ठीक है, क्योंकि वो फर्स्ट टाइम कर रहा है। फिर ट्रायल एंड एरर आता है जहाँ पे वो attempting the skill, receiving feedback and gradually improving. खुद से ट्राई कर रहा है, एक बार कॉपी करा, दूसरी बार फिर खुद से ट्राई करने की कोशिश कर रहा है, ट्रायल एंड एरर हो रहा है, मतलब ट्राई कर रहा है, गलती हो रही है, फिर सीख रहा है, और करता करता गलती करते करते वो उस चीज़ को सीख जाता है, ठीक है।
इम्प्रूव करते करते। Then coaching, working closely with an instructor to refine the technique and performance. धीरे धीरे क्या हो रहा है कि ट्रायल एंड एरर के साथ साथ कोचिंग भी मिल रही है कैसे उस टेक्निक को और रिफाइन करा जा सके। तो जैसे क्लास में प्रैक्टिकल्स करवाने से पहले टीचर्स पहले आपको अपने लैब में लेके जाते हैं, फिर आसपास की चीज़ों के बारे में पहले बताया जाता है, आपका परसेप्शन बिल्ड किया जाता है कि आपके सामने जो चीज़ें रखी हैं उनका ये मतलब है, उनका ये यूज़ है, ताकि आप जो है चीज़ों को समझना शुरू हो जाओ, आप अलर्ट हो जाओ, अवेयर हो जाओ। उसके बाद आप रेडी हो जाते हो परफॉर्म करने के लिए, when you wear your lab coat and your gloves, और आप प्रैक्टिकल करने के लिए तैयार हो रहे हैं बच्चे, और आप टीचर देख रहा है कि बच्चे जो है फिजिकली तैयार हो चुके हैं and they are ready mentally also to perform the practical, और उनका फोकस है पूरा और पूरा कॉन्सेंट्रेशन है प्रैक्टिकल पे। देन, uh, फिर आपको टीचर बोलता है कि आप मुझे देख के फॉलो करो, मैं आपको गाइड करता हूँ, तो आपको आप मेरी तरह परफॉर्म करना है प्रैक्टिकल्स में। तो देन बच्चे इमिटेट करते हैं, फिर खुद से ट्रायल एरर करते हैं, साथ साथ टीचर कोच करता रहता है कि अब इसको ऐसे करो ऐसे करो, ताकि आप और बेटर कर पाओ। तो ये चीज़ें गाइडेड रिस्पॉन्स में चलती हैं। फिर उसके बाद आता है आपका मैकेनिज्म, यानी कि आप किस तरह से उस पर्टिकुलर प्रैक्टिस को परफॉर्म कर रहे हो। तो उसमें फ्लुएंसी पहली है, यानी कि performing the skill with ease, smoothness and accuracy. तो क्योंकि आपको साथ साथ कोचिंग मिल रही है, आप ट्रायल एंड एरर मेथड से इंप्रूव हो रहे हो, तो देन यू बिकम फ्लुएंट, उस स्किल में फ्लुएंट हो जाते हो धीरे धीरे, विद ईज स्मूथनेस आ जाती है, एक्यूरेसी आ जाती है, अडेप्टेबिलिटी आ जाती है। आप उस स्किल को मॉडिफाई कर लेते हो अपने तरीके से करने के लिए। शुरू में आप अपने इंस्ट्रक्टर को कॉपी करते हो, लेकिन जब आप एक बार सीख जाते हो तो आप उसको अपने कन्वीनियंस और अपने तरीके से करने के लिए अडेप्ट कर लेते हो, ठीक है। एंड कॉन्फिडेंस बहुत हाई हो जाता है, high level of self assurance हो जाता है अपनी फिजिकल एक्टिविटीज़ में, क्योंकि आप वो चीज़ अब अच्छे से कर पाते हो। दिस इज मैकेनिज्म। तो इससे क्या आपको पता चल रहा है कि कैसे हम लोअर ऑर्डर से धीरे धीरे हायर ऑर्डर में बढ़ रहे हैं। फिर आता है complex overt response. Complex overt response का मतलब ये है, ओवर्ट का मतलब होता है कोई चीज़ जो सामने से आपको दिख रही है, that is overt which you can observe, उसको ओवर्ट बोलते हैं। तो यहाँ पे पहले प्रिसीजन है कि ability to perform a skill with high degree of accuracy. जब हम उस चीज़ को बार बार करते हैं तो धीरे धीरे हम उसमें इतना एक्सपर्ट हो जाते हैं कि हम हाई डिग्री ऑफ एक्यूरेसी से उस काम को करना सीख जाते हैं। फिर कोऑर्डिनेशन आता है जहाँ पे हम मल्टीपल बॉडी पार्ट्स के साथ हारमोनियस मूवमेंट के साथ वो टास्क कर लेते हैं। दैट मीन्स कि हम कोई चीज़ परफॉर्म कर रहे हैं तो आप उसमें तीन चार चीज़ें एक साथ कर पा रहे हो एंड विद कोऑर्डिनेशन कर पा रहे हो। आपको एक जगह फोकस बहुत ज़्यादा, आपको एक आ, कहते हैं ना, एक एग्जर्शन नहीं हो रही फोकस करने में, आप इजीली कर पा रहे हो, उसके साथ मल्टीपल टास्क भी कर पा रहे हो। You are using your multiple body parts, और आप पहले एक चीज़ को डर डर के कर रहे थे, अब उसके अलॉन्ग विद उसके आसपास जो और भी चीज़ें हैं वो भी आराम से कर लेते हो। तो कोऑर्डिनेशन बन गई है आपके हैंड एंड बॉडी पार्ट्स की। एंड द एबिलिटी कंट्रोल में the ability to regulate and manage one's physical actions, और अपने एक्शंस को अब आप कंट्रोल कर पा रहे हो। आप फोकस लूज नहीं कर रहे हो, आप एरर कम कर रहे हो, या फिर आप इतने प्रिसाइज हो गए हो कि एरर का चांस ही नहीं रहा, आप आराम से बिना एरर के काम कर पा रहे हो। तो now you are totally in control of your actions. तो ये आपके कॉम्प्लेक्स ओवर्ट रिस्पॉन्सेज नजर आ रहे हैं where you are doing multiple actions with precision without error. So it is observable, आपका रिस्पॉन्स जो है वो दिख रहा है कि आप जो हो उस चीज़ को, उस चीज़ में एक्सपर्ट हो चुके हो, मास्टर हो चुके हो। देन कम्स अडेप्टेशन। जब किसी चीज़ में हम मास्टर हो जाते हैं और वही चीज़ हम बार-बार करते हैं और दोबारा करा जाता है तो उसमें क्या होता है, धीरे-धीरे अडेप्टेशन नज़र आने लग जाती है। फिर क्या होता है, उसी स्किल को हम एडजस्ट करना शुरू कर देते हैं meeting the demands of new and changing situation. तो जैसे फॉर एग्जांपल एक प्रैक्टिकल में आपने कोई एक चीज़ सीख ली तो अब उसमें आपका टीचर कुछ और मॉडिफिकेशन करा के बोलता है, अब वही सेम प्रोसीजर आप किसी और चीज़ के साथ करके दिखाओ, तो अब आपको बेसिक प्रोसीजर आ जाता है, अब आप आराम से उस चीज़ को अडेप्ट कर लेते हो दूसरी सिचुएशन के डिमांड के अकॉर्डिंग, करेक्ट। तो इसमें आपकी फ्लेक्सिबिलिटी नज़र आती है कि नाउ यू आर फ्लेक्सिबल, आपको पर्टिकुलर एक ही फॉलो करने का डर नहीं लग रहा है, आप उसको ईजिली फ्लेक्सिबिलिटी से चेंज कर सकते हो अपने मोड्स को, आप अपने तरीके बदल सकते हो, अडेप्ट कर सकते हो, बिकॉज बेसिक आपको बिल्कुल क्लियर हो चुका है कि करना क्या है। आप इनोवेट कर लेते हो creatively modifying the technique to improve performance. आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो उसको आप इजीली सॉल्व कर लेते हो, आप इनोवेट कर लेते हो, नई टेक्निक निकाल लेते हो और बेटर करने की। एक्सपर्टीज, एक्सपर्ट हो जाते हो, जैसे मैंने बोला कि एक स्किल मास्टर कर लेते हो to the point of being able to teach and mentor others. इतना मास्टर कर लेते हो कि आप किसी और को भी वो चीज़ अब सिखा सकते हो और उसको आप मेंटर कर सकते हो। तो इतना आप इतना, इतने बेटर और इतने एक्सपर्ट हो जाते हो उस पर्टिकुलर स्किल में। आ, फिर लास्ट में इट कम्स के ओरिजिनेशन आता है। ये काफ़ी हायर ऑर्डर स्किल है ओरिजिनेशन, जहाँ पे इन्वेंशंस आती है कि आप अपने बेसिक स्किल यूज़ करके नए नॉवल फिजिकल स्किल या टेक्निक्स इन्वेंट करते हो, इजी तरीका कई बार निकाल लेते हो, शॉर्टकट्स निकाल लेते हो, बेटर तरीका निकाल लेते हो, अपनी खुद की इन्वेंशंस कर पाते हो क्योंकि आपको बेसिक में आप एक्सपर्ट हो चुके हो। कस्टमाइजेशन में आप उसको मॉडिफाई करते हो, पर्सनल प्रेफरेंस और नीड्स के अकॉर्डिंग कस्टमाइज कर लेते हो। आर्टिस्ट्री में क्या होता है कि एलिवेट कर लेते हो किसी फिजिकल स्किल को to an art form through creativity and expression. इतना अच्छा आप कर लेते हो कि वो एक आर्ट फॉर्म की तरह बहुत क्रिएटिव और बहुत एक्सप्रेसिव हो जाता है। आप अपने आप को उस चीज़ में एक्सप्रेस कर पाते हो, आप उस चीज़ को आर्टिस्टिकली इतना स्मूथली कर लेते हो कि वो एक तरह से आपका एक आर्ट फॉर्म की तरह, जैसे होता है ना, पैशन की तरह नज़र आने लगता है। देन यू एक्चुअली में उस चीज़ को जो है आप इतना ज़्यादा अच्छे तरीके से मास्टर या एक्सपर्ट उसमें हो जाते हो।
तो ये आपके थे सारे जो टेक्सोनॉमी के स्टेप्स थे जो हमने लोअर ऑर्डर से शुरू करे, यानी कि परसेप्शन से, और लास्ट में हम सबसे हायर ऑर्डर पे गए ओरिजिनेशन में, जहाँ पे आप खुद से ओरिजिनेट करने लायक हो जाते हो किसी चीज़ को। इसके एग्जाम्पल अब देखो, अगर हम समझें कि किसी एक पर्टिकुलर स्किल को कैसे हम इस तरह स्टेप बाय स्टेप करते हैं, तो एग्जाम्पल में मैंने एग्जाम्पल यहाँ लिया है, जैसे सपोज कुकरी क्लासेस में कोई कुक, अब क्योंकि कुकरी क्लासेस साइकोमोटर डोमेन के अंदर आती है, because you are learning and you are performing, तो ये एग्जाम्पल बहुत अच्छा सूट करता है यहाँ पे। तो जैसे परसेप्शन में क्या होता है कि एक नया कुक जो होता है वो रिकॉग्नाइज कर रहा है, जस्ट, आ, उसके वो अपनी क्लासेस में गया और देखा कि वहाँ पे क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स रखे हुए हैं, तो वो जस्ट एक स्टिमुलाइज जो वहाँ पे प्रेजेंट हैं वो उससे अवेयर हो रहा है कि अच्छा ये इक्विपमेंट्स हैं, ये यूटेंसिल्स हैं, दीज आर द इंग्रेडिएंट्स, इनको यहाँ रखा जाता है, ऐसे यूज़ किया जाता है, just getting to know the, uh, surroundings. फिर सेट में क्या होता है कि लर्नर प्रिपेयर करना है स्टार्ट करने के लिए अपनी परफॉर्मेंस या अपना जो भी रेसिपी है जिसको वो सीखने आया है। गाइडेड रिस्पॉन्स में लर्नर फॉलो कर रहा है इंस्ट्रक्शंस फ्रॉम कुकरी इंस्ट्रक्टर, तो जो उसका इंस्ट्रक्टर है उसको देख देख के फॉलो कर रहा है इंस्ट्रक्शंस। मैकेनिज्म ने हमने पढ़ा कि लर्नर उस रेसिपी को फॉलो करता है, बनाता है और ट्रायल एंड एरर के थ्रू सीखता है, अपने आप करने की कोशिश करता है, एक बार उसको देखता है, कॉपी करता है, फिर अगली बार खुद ट्राई करता है। कॉम्प्लेक्स एंड ओवर्ट रिस्पॉन्स में learner multiple and complex task कर पा रहा है। अब वो चीज़ को जब सीख गया है तो उसके साथ साथ वो और चीज़ें भी कर पा रहा है, साथ में वो प्रिपरेशन भी कर पा रहा है, साथ में वो उसको गार्निश भी कर रहा है, कुछ चीज़ों को वहाँ पे सेटल कर रहा है, तो बहुत सारी चीज़ें चल रही है, साथ साथ उसकी कुकिंग भी चल रही है। फिर अडेप्टेशन में क्या है कि उसको मॉडिफाई कर रहा है अपने मीट के अकॉर्डिंग, नई चीज़ें सीख रहा है, कुछ नया सीख रहा है। मान लो कोई इंग्रेडिएंट मिसिंग है तो उसको, उसको ये परेशान नहीं हो रहा सोच के कि मुझे तो यही डालना था, यही बोला गया था, तो अब मैं कैसे बनाऊं। वो अपने अकॉर्डिंग उसको कस्टमाइज या उसको अडेप्ट कर रहा है। कोई चीज़ मिसिंग है तो उसकी जगह दूसरी चीज़ को कैसे यूज़ किया जा सकता है, अडेप्ट कर पा रहा है। और लास्ट में ओरिजिनेशन में क्या हो रहा है कि अपनी खुद की नई रेसिपी विद स्लाइट मॉडिफिकेशन, कुछ नया, कुछ क्रिएटिव खुद का बना रहा है, क्योंकि उसको बेसिक स्टेप्स क्लियर हो चुके हैं, वो उस चीज़ में एक्सपर्ट हो चुका है। नाउ के अब वो ट्राई भी कर रहा है तो वो कुछ नया इनोवेशन करने की कोशिश कर रहा है। तो इस तरीके से क्या होता है, तो सिम्पसन्स के टेक्सोनॉमी में बता रहे हैं कि कैसे हम अपने बेसिक, अ, जो है, अ, लोअर ऑर्डर स्किल से स्टार्ट करते हैं सीखना बच्चे, और धीरे-धीरे हायर ऑर्डर स्किल पे पहुंच जाते हैं जब भी हम किसी स्किल की बात कर रहे हो या किसी टेक्निक की बात कर रहे हो। और ऐसे ही जब टीचर्स होते हैं तो उनके भी टीचिंग लर्निंग ऑब्जेक्टिव जो है इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए होने चाहिए कि जो उनका लेसन प्लान है या जो उनकी टीचिंग की जो भी उनकी, अ, जो प्रिपेयर किया हुआ है प्लान, उसमें कैसे कैसे बच्चों को स्टार्ट करके स्टार्टिंग में लर्नर्स को लोअर ऑर्डर से धीरे-धीरे ऐसे पढ़ाना है कि वो हायर ऑर्डर तक अपने आप पहुंच जाएं। तो लेसन प्लान में अपने ये स्टेप्स को फॉलो करते हुए, खासकर ये उसके लेसन प्लान में जो प्रैक्टिकल्स के लिए होते हैं, सिर्फ थ्योरी वाले लेसन प्लान में तो कॉग्निटिव डोमेन चलता है, लेकिन जब वहाँ पे आपको हैंड्स ऑन लर्निंग और प्रैक्टिकल्स परफॉर्म करने हैं तो वहाँ पे साइकोमोटर डोमेन का ध्यान रखना पड़ता है।
कंक्लूजन में कह रहे हैं कि psychomotor domain of Simpson taxonomy encompasses a wide range of physical skills from basic reflexes to highly complex and specialized abilities. तो बेसिक रिफ्लेक्सेस से स्टार्ट करते हुए हाईली कॉम्प्लेक्स एक्टिविटीज कर पाए बच्चे। By progressing through various levels, अपने अलग-अलग लेवल से individual can develop, refine and ultimately create new physical skills that demonstrate mastery and expert. तो पहले खाली कॉपी करते हैं, फिर डेवलप करते हैं, फिर खुद के नए क्रिएट कर पाते हैं जिसमें वो खुद के मास्टर और एक्सपर्ट हो जाते हैं। तो this was your Simpson psychomotor domain and, uh, we have one more psychomotor domain जिसको हम नेक्स्ट वीडियो में आगे कवर करेंगे। Thanks for watching.